Hello friends, welcome to moms and kids. Friends, सर्दियाँ चल रही हैं और इस मौसम में तिल खाना काफ़ी अच्छा होता है। तो आज मैं आपके लिए बनाने वाली हूँ तिल मावे के क्रंची लड्डू। आइए बताती हूँ इसे हम कैसे बनाते हैं। इसके लिए लिया है मैंने 250 ग्राम के करीब तिल। इसे हम कढ़ाई में डाल देंगे और धीरे धीरे इसे मंदी आंच पे भुनेंगे। ज़्यादा तेज़ नहीं करना है, बस धीरे धीरे भुनना है। इसे चलाते रहें ताकि ये चारों तरफ से अच्छे से सारे तिल अच्छे से भुन जाएं। ये देखिए तिल हमारे हम भुनने लगे हैं। जब ये भुन रहे होते हैं तो इस कुछ उसमें आवाज़ सी आती है जिससे आपको पता चल सकता है कि ये भुन गए हैं। इसी तरह से मैंने ये काले तिल भी लिए हैं। इसे मैंने वाइट तिल के कंपैरिजन में हाफ क्वांटिटी में लिया है। इसे भी हम बराबर चला के भुनेंगे और जब इसमें पट-पट की आवाज़ आने लगे तो समझेंगे ये तिल हो चुके हैं। अब ये मैंने आधा किलो खोया लिया है और इसे भी हम भुनेंगे। अगर फ्रिज में रखा है तो आप उसे चाहें तो थोड़ा सा ग्रेट कर लें या बाहर रख के उसे थोड़ा सा पहले नॉर्मल कर लें और फिर डालें। धीरे धीरे जब खोया भुनने लगता है तो ये थोड़ा सा पतला हो जाता है पहले के कंपैरिजन में। ये देखिए खोया हमारा भुन चुका है। इसे बराबर चलाते रहें तो ये अच्छे से भुन जाएगा। अब ये हमारे तिल भी ठंडे हो गए हैं। अब मैं इस इसका जो ये वाइट वाला तिल है इसकी आधी क्वांटिटी मैं मिक्सी में पीस लूँगी। अगर आप इसे ठंडा करके नहीं पीसेंगे, गर्म में पीसेंगे तो इसमें से ये तेल छोड़ देता है जो हमें नहीं चाहिए। अगर आप ठंडा करके पीसेंगे तो ये थोड़ा भुरभुरा सा रहेगा और हमारे लिए अच्छा रहेगा, जैसा हमें अपने लड्डू के लिए चाहिए। ये तिल हमारा पिस चुका है। अब सेम हमें ऐसा ही चाहिए था। अगर हम गर्म में पीसते तो ये तेल छोड़ देता और अभी ये बिल्कुल परफेक्ट है। ये हमारा मावा भी अब नॉर्मल हो चुका है। इसमें अब हम अपनी पिसी हुई तिल को डाल देंगे। 250 ग्राम के करीब इसमें हम अपनी चीनी डालेंगे। इसे अब पहले मिक्स करेंगे स्पून की हेल्प से। चीनी आप चाहें तो थोड़ा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू your test. इसको हाथ से पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये सारी चीज़ें जो भी तिल, मावा और चीनी है, ये सारी चीज़ें अच्छे से आपस में मिल जाएं। ये मिल चुका है। अब इसकी क्रंचीनेस के लिए जो मैंने ये तिल बचा के रखा है ये सारा इसमें हम डाल देंगे। मैं थोड़ा-थोड़ा करके इसमें सारे अपने तिल को डाल दूंगी और इसमें अच्छे से मिक्स कर दूंगी।
देखिए, मैंने अपने सारे तिल को इसमें डाल दिया है और इसे पूरा मिक्स कर लिया है। अब इसके धीरे धीरे करके हम अपने लड्डू बनाना स्टार्ट कर देंगे। अंदर खोया है, तिल है और चीनी है और ऊपर से जो ये हमने तिल डाला है इसकी वजह से हमें अपने लड्डू में क्रंचीनेस आएगा और टेस्ट में भी ये काफ़ी अच्छे लगेंगे और दिखने में तो ये सुंदर लग ही रहे हैं। आप भी बनाइए और मुझे बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.